हेलो दोस्तों, welcome to our channel learn for job. इस वीडियो में हम पंजाब का इतिहास और वहां के सभी मुख्यमंत्रियों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बता दूं, मेरे वीडियो जुड़ी अपडेट्स के लिए मेरे इन सोशल मीडिया हैंडल्स को ज्वाइन एंड फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो बिना किसी डिले के वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम पंजाब राज्य का इतिहास जान लेते हैं। दोस्तों, ब्रिटिश भारत के दौरान पंजाब प्रांत का नक्शा भारत सरकार अधिनियम 1935 के पारित होने के बाद पंजाब विधानसभा की स्थापना 1937 में हुई थी और पहली बार 1937 में पंजाब प्रोविंस में विधानसभा चुनाव हुए थे। और दोस्तों, उस समय प्राइम मिनिस्टर का पोस्ट हुआ करता था, ना कि चीफ मिनिस्टर का। तो पंजाब प्रांत के पहले प्राइम मिनिस्टर सिकंदर हयात खान थे। और जो आप अभी का पंजाब राज्य देख रहे हैं, इसे 1947 में बनाया गया था, जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ था। तो दोस्तों, जब विभाजन हुआ था तो इस प्रांत का ज्यादातर मुस्लिम पश्चिमी हिस्सा पाकिस्तान का पंजाब प्रांत बन गया और सिख पूर्वी भाग में यानी भारतीय पंजाब राज्य में शामिल किए गए। तो दोस्तों, जब 1947 में अंग्रेजों ने भारत छोड़ा तो पंजाब में कई रियासतें थीं, जिनमें प्रमुख थी पटियाला, कपूरथला, जींद, फरीदकोट, मालेरकोटला, नालागढ़। तो इसके बाद दोस्तों 1950 में दो अलग-अलग राज्य बनाए गए थे। एक था पंजाब, जिसमें पंजाब का पूर्व राज प्रांत शामिल था, और दूसरा था PEPSU. दोस्तों, PEPSU आठ जिलों, जिनके नाम थे पटियाला, जींद, नाभा, फरीदकोट, कलसिया, मलेरकोटला, कपूरथला और नालागढ़ से मिलकर एक नया राज्य Patiala and East Punjab state union जोड़ा गया था, जिसे शॉर्ट में PEPSU बोलते हैं। तो दोस्तों, PEPSU का गठन 15 जुलाई 1948 को किया गया था और 1950 में यह भारत का एक प्रांत बन गया था और इसकी राजधानी पटियाला थी। लेकिन आपको मैं बता दूं दोस्तों, बाद में यानी 1 नवंबर 1956 को PEPSU प्रांत का विलय पंजाब राज्य में कर दिया गया था। और इसके अलावा दोस्तों, हिमाचल प्रदेश कई रियासतों और कांगड़ा जिले से एक केंद्र शासित प्रदेश के रूप में बनाया गया था और हिमालय में पंजाब के कई उत्तरी जिलों को हिमाचल प्रदेश में जोड़ दिया गया था। तो दोस्तों, अभी तक जितनी भी जानकारी मैंने आपको दी, आशा करती हूँ आपको समझ में आई होगी। अब पहले हम 1948 से 1956 तक के PEPSU के मुख्यमंत्रियों की सूची देख लेते हैं। फिर उसके बाद हम 1947 से 1966 तक के पंजाब राज्य, जिसमें हरियाणा और हिमाचल भी शामिल थे, वहां के मुख्यमंत्रियों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं, ज्ञान सिंह ररेवाला PEPSU के पहले मुख्यमंत्री बने। इनका कार्यकाल 15 जुलाई 1948।
से 13 जनवरी उन्नीस सौ उनचास और फिर 13 जनवरी उन्नीस सौ उनचास से 23 मई उन्नीस सौ इक्यावन तक रहा। दूसरे PEPSU के मुख्यमंत्री रहे रघुबर सिंह। इनका कार्यकाल 23 मई उन्नीस सौ इक्यावन से 21 अप्रैल उन्नीस सौ बावन तक रहा और इनकी पार्टी इंडियन नेशनल कांग्रेस थी। दोस्तों, दूसरी बार ज्ञान सिंह ररेवाला 22 अप्रैल उन्नीस सौ बावन से 5 मार्च उन्नीस सौ तिरपन तक PEPSU के मुख्यमंत्री रहे। इसके बाद प्रेसिडेंट रूल 5 मार्च उन्नीस सौ तिरपन से 8 मार्च उन्नीस सौ चौवन तक लागू रहा। फिर दूसरी बार रघुबर सिंह 8 मार्च उन्नीस सौ चौवन से 12 जनवरी 1955 तक PEPSU के मुख्यमंत्री रहे और लास्ट PEPSU के मुख्यमंत्री रहे बृषभान। इनका कार्यकाल 12 जनवरी 1955 से 1 नवंबर 1956 तक रहा और पार्टी इनकी इंडियन नेशनल कांग्रेस थी। इसके बाद से दोस्तों PEPSU का merger पंजाब राज्य में कर दिया गया था। अब हम दोस्तों उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ छियासठ तक के पंजाब के मुख्यमंत्रियों की लिस्ट देखते हैं। तो पंजाब के प्रथम मुख्यमंत्री गोपी चंद्र भार्गव थे। इनका पहला कार्यकाल 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से 13 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास तक रहा और पार्टी इनकी इंडियन नेशनल कांग्रेस थी। भीमसेन सच्चर पंजाब के दूसरे मुख्यमंत्री थे। इनका कार्यकाल 13 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास से 18 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास तक रहा। ये कुछ महीनों तक पंजाब के मुख्यमंत्री रहे और उन्नीस सौ उनचास में इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया क्योंकि इनके पर करप्शन के आरोप लगे थे। दूसरी बार गोपी चंद भार्गवा पंजाब के मुख्यमंत्री बने और इनका कार्यकाल 18 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास से 20 जून उन्नीस सौ इक्यावन तक रहा। दोस्तों, पार्टी के साथ कुछ कॉन्फ्लिक्ट थे जिसकी वजह से इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और पंजाब में पहली बार 20 जून उन्नीस सौ इक्यावन से 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन तक राष्ट्रपति शासन लागू रहा। दूसरी बार भीमसेन सच्चर पंजाब के मुख्यमंत्री बने और इनका कार्यकाल 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन से 22 जुलाई उन्नीस सौ तिरपन और फिर 22 जुलाई उन्नीस सौ तिरपन से 23 जनवरी उन्नीस सौ छप्पन तक रहा। उन्नीस सौ छप्पन में इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और इनकी पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी। इनके बाद पंजाब के मुख्यमंत्री प्रताप सिंह कैरों थे। इनका कार्यकाल 23 जनवरी 1956 से 9 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन, फिर 9 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन से 11 मार्च उन्नीस सौ बासठ और 11 मार्च उन्नीस सौ बासठ से 21 जून उन्नीस सौ चौसठ तक रहा। दोस्तों, प्रताप सिंह कैरों पंजाब के पहले सिख मुख्यमंत्री और पहले सीएम जिन्होंने पाँच साल का कार्यकाल पूरा किया, लेकिन इन्होंने भ्रष्टाचार के आरोपों के कारण अपने पद से 21 जून उन्नीस सौ चौसठ को इस्तीफा दे दिया। तीसरी बार गोपी चंद भार्गवा पंजाब के मुख्यमंत्री पद की शपथ ली और इनका कार्यकाल जून उन्नीस सौ चौसठ से 6 जुलाई उन्नीस सौ चौसठ तक रहा। दोस्तों, रामकिशन पंजाब के सातवें मुख्यमंत्री रहे। इनका कार्यकाल 7 जुलाई 1964 से 5 जुलाई उन्नीस तक रहा और पार्टी इनकी इंडियन नेशनल कांग्रेस थी। दोस्तों, हरियाणा के निर्माण के लिए विधानसभा के सस्पेंशन के कारण इन्हें अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा। और फिर दोस्तों 5 जुलाई उन्नीस से 1 नवंबर उन्नीस तक पंजाब के शांतिपूर्ण विभाजन के लिए राष्ट्रपति शासन लगाया गया था। तो इसके बाद दोस्तों, पंजाबी सूबा आंदोलन के कारण उन्नीस में पंजाब से कुछ हिस्से निकालकर हरियाणा राज्य बनाया गया। तो दोस्तों, हरियाणा राज्य की स्थापना 1 नवंबर उन्नीस को हुआ था। फ्रेंड्स, अगर आप हरियाणा के बारे में और भी जानकारी चाहते हैं या फिर हरियाणा के सभी मुख्यमंत्रियों के बारे में जानकारी चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देखने के बाद डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर क्लिक करके हरियाणा चीफ मिनिस्टर की लिस्ट को देख सकते हैं। तो अब हम पंजाब के पुनर्गठन के बाद से यानी उन्नीस से लेकर अब तक के सभी मुख्यमंत्रियों के बारे में जानेंगे। तो पंजाब के आठवें मुख्यमंत्री ज्ञानी गुरमुख सिंह मुसाफिर थे। इनका जन्म 15 जनवरी 1899 को पंजाब के गढ़वाल में हुआ था, जो पाकिस्तान वाले हिस्से के पंजाब में है। इनका कार्यकाल 1 नवंबर उन्नीस से 8 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ तक रहा। इनकी पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी। पंजाब के नौवें मुख्यमंत्री गुरनाम सिंह थे। इनका जन्म 25 फरवरी 1899 को पंजाब के नारंगवाल में हुआ था। इनका पहला कार्यकाल 8 मार्च उन्नीस सौ सड़सठ से 25 नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ तक रहा और इनकी पार्टी अकाली दल संत फतेह सिंह थी। पंजाब के दसवें मुख्यमंत्री लक्ष्मण सिंह गिल थे। कांग्रेस के समर्थन से इन्होंने 25 नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ को अल्पमत की सरकार बनाई और दोस्तों इनके कार्यकाल का बड़ा फैसला 13 अप्रैल 1968 से पंजाबी भाषा को नए पुनर्गठित पंजाब राज्य की आधिकारिक भाषा बनाना था। इनकी पार्टी पंजाब जनता पार्टी थी। दोस्तों कांग्रेस पार्टी ने 23 अगस्त उन्नीस सौ अड़सठ को अपना समर्थन हटा लिया और इनकी सरकार गिर गई। फिर पंजाब में 23 अगस्त उन्नीस सौ अड़सठ से 17 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर तक राष्ट्रपति शासन लगाया गया। पंजाब के ग्यारहवें मुख्यमंत्री गुरनाम सिंह थे। इनका दूसरा कार्यकाल 17 फरवरी उन्नीस सौ उनहत्तर से 27 मार्च 1970 तक रहा और इस बार इनकी पार्टी शिरोमणि अकाली दल थी। पंजाब के बारहवें मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल थे। इनका जन्म 8 दिसंबर 1927 को पंजाब के अबुल खुराना में हुआ था। इनका पहला कार्यकाल 27 मार्च 1970 से 14 जून 1971 तक तक रहा और इनकी पार्टी शिरोमणि अकाली दल थी।
इसके बाद पंजाब में 14 जून 1971 से 17 मार्च 1972 तक राष्ट्रपति शासन लागू रहा। राष्ट्रपति शासन हटाए जाने के बाद पंजाब के दोस्तों तेरहवें मुख्यमंत्री ज्ञानी जैल सिंह थे। इनका जन्म 5 मई 1916 को पंजाब प्रांत के संधवान में हुआ था। इनका कार्यकाल 17 मार्च 1972 से 30 अप्रैल 1977 तक रहा। दोस्तों, प्रताप सिंह कैरन के बाद ये दूसरे सीएम थे जिन्होंने पाँच साल का कार्यकाल पूरा किया था। इन्होंने अपने कार्यकाल के दौरान गुरु गोविंद सिंह के नाम पर एक राजमार्ग का उद्घाटन किया था और राज्य के स्वतंत्रता सेनानियों के लिए आजीवन पेंशन योजना बनाई थी। इसके अलावा दोस्तों, ये 1982 से उन्नीस सौ सतासी तक भारत के राष्ट्रपति रहे हैं। इनकी पार्टी इंडियन नेशनल कांग्रेस थी। इसके बाद दोस्तों, पंजाब में 30 अप्रैल 1977 से 20 जून 1977 तक राष्ट्रपति शासन लागू रहा। प्रेसिडेंट रूल हटाए जाने के बाद दूसरी बार प्रकाश सिंह बादल पंजाब के मुख्यमंत्री रहे। इनका सेकेंड टर्म 20 जून 1977 से 17 फरवरी 1980 तक रहा और इनकी पार्टी शिरोमणि अकाली दल थी। दोस्तों, पंजाब में छठवीं बार 17 फरवरी 1980 से 6 जून 1980 तक राष्ट्रपति शासन लागू रहा। इसके बाद पंजाब के पंद्रहवें मुख्यमंत्री दरबारा सिंह थे। इनका जन्म 10 फरवरी 1916 को पंजाब के जालंधर डिस्ट्रिक्ट में हुआ था। दोस्तों 1980 के राज्य चुनावों में इन्हें नकोदर से पंजाब विधानसभा के लिए चुना गया था और 6 जून 1980 को इन्हें मुख्यमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया था। दोस्तों, आपको पता होगा 1980 के दशक में पंजाब के इतिहास में एक अशांत समय था, जो हिंसा में वृद्धि और सिखों के लिए सेपरेट होमलैंड की डिमांड थी। इस दौरान इनकी सरकार राज्य में बढ़ती उग्रवाद से जूझ रही थी और आतंकवादी हिंसा में वृद्धि के कारण इन्होंने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया और 6 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी को भारतीय संविधान के अनुच्छेद 356 के तहत राज्य में राष्ट्रपति शासन लगा दिया गया और फिर 29 सितंबर 1985 को राष्ट्रपति शासन हटाया गया। दोस्तों, सुरजीत सिंह बरनाला पंजाब के सोलहवें मुख्यमंत्री रहे। इनका जन्म 21 अक्टूबर 1925 को पंजाब के अटेली में हुआ था, जो अब हरियाणा में है। इनका कार्यकाल 29 सितंबर 1985 से 11 जून उन्नीस सौ सतासी तक रहा और पार्टी इनकी शिरोमणि अकाली दल थी। दोस्तों, पंजाब में आठवीं बार 11 जून उन्नीस सौ सतासी से 25 फरवरी उन्नीस सौ बानवे तक राष्ट्रपति शासन लागू रहा। राष्ट्रपति शासन हटाए जाने के बाद पंजाब के सत्रहवें मुख्यमंत्री दोस्तों बेअंत सिंह थे। इनका जन्म 19 फरवरी 1922 को पटियाला में हुआ था। इनका कार्यकाल 25 फरवरी उन्नीस सौ बानवे से 31 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे तक रहा और इनकी पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी। दोस्तों, इनकी मृत्यु 31 अगस्त उन्नीस को चंडीगढ़ में कार बमबारी में हुई थी और ये पहले भारतीय सीएम थे जिनकी कार्यकाल के दौरान हत्या कर दी गई थी। इनकी मृत्यु के बाद पंजाब के अठारहवें मुख्यमंत्री हरचरण सिंह बरार थे। इनका जन्म 21 जनवरी 1919 को पंजाब के सराय नागा में हुआ था। इनका कार्यकाल 31 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे से 21 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे तक रहा। इनकी पार्टी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस थी और इन्होंने पर्सनल रीजंस के कारण अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। और इनके इस्तीफे के बाद दोस्तों, पंजाब के 19वीं और पहली महिला मुख्यमंत्री राजिंदर कौर भट्टल थी। इनका जन्म 30 सितंबर 1945 को लाहौर में हुआ था। इनका कार्यकाल 21 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे से 11 फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे तक रहा और इनकी पार्टी इंडियन नेशनल कांग्रेस थी। पंजाब के बीसवें मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल थे। दोस्तों, इनका तीसरा कार्यकाल 12 फरवरी उन्नीस सौ सत्तानवे से 26 फरवरी 2002 तक रहा। इनकी पार्टी शिरोमणि अकाली दल थी। पंजाब के 21वें मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह थे। इनका जन्म 11 मार्च 1942 को पटियाला में हुआ था। दोस्तों, राजनीति में आने से पहले कैप्टन अमरिंदर सिंह भारतीय सेना में थे। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, उन्नीस में ये नेशनल डिफेंस एकेडमी और इंडियन मिलिट्री एकेडमी से ग्रेजुएशन करने के बाद इन्होंने इंडियन आर्मी ज्वाइन की। और दोस्तों, इन्होंने सन 1965 में भारत पाक युद्ध में योगदान दिया था, जहां पर ये सिख रेजिमेंट के कैप्टन थे। भारत पाक युद्ध समाप्त होने के बाद इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। तो दोस्तों, अब हम देखते हैं अमरिंदर सिंह के पॉलिटिकल करियर के बारे में। तो दोस्तों, कैप्टन अमरिंदर सिंह को राजनीतिक के तरफ भारत के पूर्व प्रधानमंत्री और इनके स्कूल फ्रेंड राजीव गांधी लाए थे। जब राजीव गांधी ने पहली बार 1980 में लोकसभा चुनाव जीता था तो इन्होंने अमरिंदर सिंह को इंडियन नेशनल कांग्रेस में शामिल किया। लेकिन दोस्तों, सन उन्नीस सौ चौरासी में इन्होंने तत्कालीन भारतीय प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के ऑपरेशन ब्लू स्टार के दौरान स्वर्ण मंदिर में सेना के घुसने के विरोध में कांग्रेस पार्टी और लोकसभा से इस्तीफा दे दिया। इसके तुरंत बाद ये पंजाब की आंचलिक राजनीतिक पार्टी अकाली दल से जुड़े और तलवंडी विधानसभा सीट से चुनाव जीतकर अपना राजनीतिक करियर आगे बढ़ाया। दोस्तों, अकाली दल से चुनाव जीतने के बाद ये पंजाब सरकार के एग्रीकल्चर और फॉरेस्ट मिनिस्ट्री में थे। इसके बाद दोस्तों, सन उन्नीस सौ बानवे में इन्होंने अकाली दल छोड़ दिया और अपनी एक पार्टी शिरोमणि अकाली दल पंथिक की स्थापना की। और ये पार्टी आगामी विधानसभा में कुछ खास नहीं कर सकी, क्योंकि दोस्तों कैप्टन अमरिंदर सिंह स्वयं अपने चुनाव क्षेत्र से बहुत कम वोट ही पा सके थे। दोस्तों, कैप्टन अमरिंदर सिंह ने इस पार्टी को सन उन्नीस सौ अंठानवे में कांग्रेस के साथ मर्ज कर दिया था।
इसके बाद दोस्तों वर्ष 2002 में ये पंजाब के 21वें मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। इनका पहला कार्यकाल 26 फरवरी 2002 से 1 मार्च 2007 तक रहा और पार्टी इनकी इंडियन नेशनल कांग्रेस थी। इनका कार्यकाल समाप्त होने के बाद पंजाब के 22वें मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल थे। दोस्तों सन 1947 से भारतीय राजनीति में सक्रिय देश के सबसे उम्रदराज मुख्यमंत्री, पंजाब में भाजपा अकाली दल का प्रमुख चेहरा प्रकाश सिंह बादल अकेले नेता हैं जो पांच बार पंजाब के मुख्यमंत्री बने। और दोस्तों जब ये 1970 में पहली बार मुख्यमंत्री बने थे उस समय ये सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री थे और इन्हें पंजाब की राजनीति में बेहद सम्माननीय वरिष्ठ व्यक्ति का दर्जा दिया जाता है। दोस्तों इनका चौथा कार्यकाल 1 मार्च 2007 से 14 मार्च 2012 तक रहा और फिर पांचवा कार्यकाल 14 मार्च 2012 से 16 मार्च 2017 तक रहा। इनकी पार्टी शिरोमणि अकाली दल थी। दोस्तों अब तक के सभी मुख्यमंत्रियों में प्रकाश सिंह बादल पंजाब के सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाले मुख्यमंत्री हैं। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, इन्हें 30 मार्च 2015 को भारत के राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी द्वारा पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया था। दोस्तों इनका दोनों कार्यकाल पूरा होने के बाद पंजाब के तेईसवें और वर्तमान मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह हैं। इनका दूसरा कार्यकाल शुरू हुआ 16 मार्च 2017 से और इनकी पार्टी इंडियन नेशनल कांग्रेस है। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने पंजाब के इतिहास के बारे में, पंजाब के प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर के बारे में और PEPSU के सीएम के बारे में सभी महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त की। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कीजिए। दोस्तों चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।